नमस्कार। Mumbai का एक उपनगर है माहिम। माहिम का एक बहुत पुराना चाल है D'Suja Chaal, बहुत पुराना है, मैं फोटोग्राफ दूंगा, उसको देख लीजिएगा। पूरा चाल ही हॉन्टेड कहलाता है। लेकिन क्यों? क्योंकि उसके चाल में ही एक कुआं है, बहुत पुराना कुआं। कहते हैं कि एक बार एक औरत पानी भर रही थी। देखिए चाल वाल में जो उस समय वाटर सप्लाई होती नहीं थी। मैं तीन तीन बार Mumbai गया हूँ घूमने के लिए और मैंने एक्सप्लोर किया है बहुत सारी जगहों का, वो मैं आगामी वीडियोस में दूंगा। तो एक एक बार एक वहीं की चाल में रहने वाली औरत बहुत बेचारी सीधी सादी और मतलब ठीक ठाक थी, तो बेचारी वो पानी भर रही थी। लेकिन अचानक क्या हुआ कि उसको पानी भरते भरते अब कुआं उसका जो है ऐसा है कि क्या कहते हैं उसमें ज़्यादा वो नहीं बना हुआ, बच बचाव का कोई साधन नहीं है। पानी तो जानती है, रस्से में, मोटे रस्से में बांध के बाल्टी को लटकाया जाता, फिर रस्से को घिर्री के सहारे से खींचा जाता। आराम से वो खींच रही थी, लेकिन पता नहीं क्या डिसबैलेंस हो गई, क्या हो गया, पैर फिसल गया और वो बाल्टी सहित रस्से सहित कुएं में गिर गई। उसने बहुत आवाज़ें भी लगाई, सब कुछ किया, लेकिन धीरे धीरे उसकी आवाज़ पानी में डूब के कम होती चली गई। अंततः वो उसकी मृत्यु हो गई, यानी वो मर गई। पुलिस आई, पुलिस ने लाश वाश निकलाई किसी तरीके से, उसको पोस्टमार्टम के लिए भेजा। पता चला कि जो है डूबने के कारण उसकी मौत हुई है, है ना। ये तो बात आई गई हो गई, लोगों के दिमाग से निकल गया। लेकिन एक रात में, एक रात में सब कुछ बदल गया। लोगों ने देखा एक औरत जो है क्या कहते हैं वहाँ बैठी रो रही है। तो दो चार लोग उसी चाल के थे, रो क्यों रही हो, पूछने के लिए आगे बढ़े, घबरा के पीछे हट गए। अरे भैया, वो तो वही औरत थी जो कि कुएं में डूब के मर गई। और ये बात जंगल की आग तक पूरे चाल में चले गई और वो चाल भूतिया हो गया। लोग बाग अपने बच्चों को, लड़कियों को उस कुएं के आसपास नहीं फटकने देते थे, जाते भी नहीं थे। अक्सर कुएं के पास वो औरत लोगों को यदा कदा जो रात की ड्यूटी को लौटते थे या बिजनेसमैन जो थे वहाँ के दुकानदार, छोटे छोटे दुकानों काम करने जो भी लौटते थे, वो अक्सर उस औरत को वहाँ बैठे रहते थे। रात में बारह बजे, ग्यारह बजे, बारह बजे, एक बजे, दो बजे ऐसे अक्सर दिखाई पड़ती थी, रोज़ाना नहीं, अक्सर। और ये देखते देखते उस चाल में बहुत लोगों ने देखा। और फिर वो चाल जो है बहुत लोग तो डर के मारे चाल खाली करके भाग गए। बहुत लोग जो बिल्कुल दबंग टाइप के थे वहाँ रुके रहे, क्योंकि बम्बई में घर ढूंढना बहुत ही मुश्किल काम होता है, तो वहाँ रुके रहे। लेकिन अक्सर वो रोती हुई औरत वहीं पर दिखाई पड़ती। मैं भी जब बम्बई गया था, आज से कोरोना के पहले, जब वातावरण अच्छा था Maharastra का, तो उसके पहले भी गया था, उसके पहले भी गया था, तो मैंने बहुत जगह देखा। तो हमको ये माहिम के बारे में पता नहीं था कि माहिम ऐसा। तो मुझको जो है क्या कहते हैं, लोगों ने बताया कि हाँ एक ऐसा चाल है, वहाँ पर औरत गिर गई थी। तो मैंने कहा ठीक है। तो मैंने वहाँ पर एक लोकल से जो रहने वाले थे उनसे बात की, उन्होंने सब बताया। मैंने कहा ठीक है, मैं कभी भी रात में आके देखूँगा, तो प्लीज़ आप लोग को हमको अनजाना शख्स समझ के मारिएगा पीटिएगा नहीं कि चोर वोर ना समझिएगा, मैं सिर्फ देखना चाहता हूँ। तो उन्होंने कहा आप करते क्या? तो मैंने बताया कि भाई मैं घूमने का शौकीन हूँ और भूत प्रेतों पे कहानियाँ लिखता हूँ। तो कहा आप ज़रूर देखिए, आपके लायक स्टोरी मिल जाएगी, है ना। मैंने पूरा माहिम का दो तरफ का है, दोनों तरफ बहुत सारे कमरे बने हैं छोटे छोटे। आप उन कमरों के भीतर क्या है नहीं जानते, लेकिन जो है समझे जो लोअर मीडियम क्लास है, मिडिल क्लास भी नहीं है, मिडिल क्लास भी है लेकिन लोअर मीडियम ज़्यादा है, वो सब वहीं पर ऑक्यूपाई किए हैं और वो किराया दे के उस चाल में रहते हैं। और वहीं पर पुराना कुआँ। मैं रात में, घनघोर रात थी, हाँ उस दिन पता नहीं क्या कि तूफ़ान उफ़ान आने की भी कोई संभावना थी, इसलिए पानी झमाझम बरस रहा था, लेकिन मैंने परवाह नहीं किया, रेनकोट वेनकोट पहन के और मैं रात में चुपचाप निकला वहाँ पर, क्योंकि लोगों को मैंने बहुत लोगों को बता दिया था। मैंने कहा टोकेंगे टाकेंगे तो भाई बता देंगे मैं दिन में आया था, जिन जिन लोगों के घर में बताया के आया हूँ उनको उनको बुला लेंगे, तो खैर कोई शक नहीं करेगा। तो मैं रेनकोट पर उस कुएँ से ज़रा सा दूर में खड़ा रहा। अचानक मेरी एक नज़र पड़ी कि एक औरत जो है बहुत ज़ोर से रोती हुई और चिल्लाती हुई और फिर झम से आवाज़ हुई और कुएँ में बचाओ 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 की आवाज़ आई। फिर धीरे धीरे सन्नाटा छा गया। मैंने तीन रात जग के वहाँ पर जो है क्या कहते हैं सर्च किया, मुझको तीनों रात दिखाई पड़े। और इसलिए दिखाई पड़े क्योंकि भैया मैं शमशान साधक हूँ, मैं मंत्र पढ़ पढ़ के आत्माओं को बुला लेता हूँ। तो मैंने तीन बार जो है उसका फिजिकली वेरिफिकेशन किया। हाँ वो वो भूत यानी प्रेत आत्मा उस औरत की आज भी टहलती है, लेकिन हाँ उसने कभी किसी का नुकसान नहीं पहुंचाया। लोग वह बेकारी उससे डरते हैं, है ना। और धीरे धीरे जब उसको ये असल में होता है जो अकाल मौत होती है ना, तो सोलह साल तक करीब जो है वो ऐसे भटकते रहते हैं। सोलह साल बाद उनको जो है नया जन्म मिलता है। उनको अपने पिछले जन्म के कर्मों का जब फल भुगत लेते हैं, होते हैं तो सोलह साल बाद प्रेतात्मा से मुक्ति मिलती है, उनको नया जन्म मिलता है। अभी पता नहीं सोलह साल हुए कि नहीं नहीं जानता। और इस तरह से ये जो है कहानी यहीं पर मैं समाप्त कर रहा हूँ। बहुत ही हॉन्टेड है, बहुत भयंकर है, रात में वो दिखाई पड़ती है, लेकिन चूँकि मन मस्तिष्क में आपका चुड़ैल का डर रहता है, भूतों प्रेतों का डर रहता है, तो आप प्लीज़ प्लीज़ ना जाइएगा, क्योंकि कभी भी आपके साथ कुछ भी हो सकता है। भाई कभी भी वो गुस्सा आ सकती है, कुछ भी हो सकता है, गुस्सा उसको अकाल मृत्यु से वो अपने ऐसे भी कष्ट में होगी, तो मानसिक पीड़ा में कभी कुछ कर दे, आप लोग खुद ही कुएँ में गिर जाएं या कोई भी हो, इसलिए इतना साहस ना कीजिएगा। हाँ, देखने का शौक़ है तो आप जाइए माहिम में और D'Suja Chaal, इसको आप कहिए, आप आराम से पहुंच जाए, बहुत फेमस है, बहुत पुराना चाल है, है ना। आशा करता हूँ ये हॉरर स्टोरी आपको पसंद आएगा। और इसके बाद जो है मैं एक ऐसे कब्रिस्तान के बारे में, ऐसे समुदाय के बारे में बताऊंगा जो कि हमारे अब जो भी पारसी भाई हैं वो सुन रहे हैं कि इन लोग अंत्येष्टि करते हैं तो एक बहुत बड़ा सा गहरा सा जगह होता है, जैसे स्टेडियम वगैरह का होता है होता है और उसमें सीढ़ियाँ बनी होती है, उसमें जो है अपने जो रिलेटिव हैं जिनकी मौत हो गई उनको ले जाके वहाँ डाल देते हैं और वो गिद्धों का भोजन बन जाते हैं। गिद्ध लोग पेट भर के खाते हैं और उनका ये विश्वास है कि मरते मरते भी शरीर का जो है किसी को काम आ जाए तो ये बहुत है, इसलिए वो गिद्धों को उनका निवाला बनने के लिए छोड़ देते हैं। तो वह दूसरा जो हूँ वीडियो इसी पर डालूँगा। ऐसे तो तीन चार मेरे पास करीब, मैंने तो पाँच छः देखे हैं, लेकिन अब पता चला है कि बम्बई भर में कम से कम बीस तो होंगे ही हॉन्टेड जगह, है ना। आरे कॉलोनी है और जो है क्या कहते हैं मुकेश मिल है, ये सब। तो मैं एक एक करके जहाँ जहाँ मैं गया हूँ, जहाँ जहाँ मेरे दिमाग में है स्टोरी, तो वहाँ वहाँ की स्टोरी मैं आपके सामने प्रस्तुत करूँगा। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। ये स्टोरी सुन के आपको कैसा है, रात में प्लीज़ सुना कीजिए, हॉरर स्टोरी रात में ही अच्छी लगती है ना। और फिर मुझको कमेंट ज़रूर लिखते, आप लोग कमेंट नहीं लिखते तो मुझको ज़रा सा दुख होता है, और व्यूज़ तो बढ़ ही नहीं रहे, तो व्यूज़ जैसे व्यूज़ भी बढ़ाइए, कमेंट्स भी लिखिए और शेयर करिए, लाइक करिए, यही मैं आपसे अपेक्षा करता हूँ। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत।